आप सभी को नमस्कार पोटेट यानि आवक्ष चित्रम कि आपने काफी प्रेक्टिस की हैं अभ्यास किया हैं और आपको कई वीडियो के माध्यम से सिखाने और अभ्यास करने का प्रेतन किया बीए दिर्थिये वर्ष प्रश्न पत्र दिर्थिये हैं पहला प्रश्न पत्र डिजाइन है कंपोजिशन है और दूसरा प्रश्न पत्र आवक्ष यानि पोट्रेट पोट्रेट को जब हम शुरू करते हैं तो हमें मुख्य रूप से किनकिन बातों का ध्यान रखना चाहिए और इसके लिए नियमित अभ्यास किस तरी कैसे किया जाना चाहिए क्योंकि नियमित अभ्यास के बिना किसी भी कला का अभ्यास अधूरा ही रहता है हम उसमें निपूर्ण नहीं हो पाते पोट्रेट कैसे वाटर कलर में बनाय जाता है किस तरी कैसे पोस्टर कलर में बनाय जाता है और ओल कलर में बनाय जाता है ये सवी आपको अलग-अलग विधाय, शिखाई मेंने, वीडियो के माध्यम से, और एक बार पुन्हा मैं आपको इन मुख्य बिंजुओं के उराकर्शित करना चाहता हूँ, कि हमें किन चीजों का ध्यान रखना है, क्योंकि आपके आवक्स चित्रन पोट्रेट, पांच घंटे में आपको एक्जाम में तयार करना होता है, इसका जो एक्जाम का टाइप पिरिड फाइफ आवर्स, इसको कैसे तयार किया जाता है, क्लास स्टड़ी जैसे वर्तमाने में कोरोना काल के अंतरगत, क्लास स्टड़ी संभव नहीं है, तो हमें पहला पॉइंट यह है, कि सबसे पहले हमें कुछ वीडियोज देखने चाहिए, हम तो जो आपको भेज रहे हैं, मैंने जो आपको भेजा वो देखना ही है, साथ-साथ आप इंटरनेट के माध्यम से और कई पोर्टेट बनाने के वीडियोज देख सकते हैं, और उन वीडियो को देखने से आपको और नई आइडिया आएंगे, जब भी हम पोर्टेट बनाते हैं, तो सबसे पहले हमें सामने बेठा हुआ मोडल का स्केच बनाते हैं, इसकेच से भी पहले हमें उसको बहुत अच्छे डंग से अब्जर्वेशन करना होता है, जो अभी वर्तमान में आपने जो पोर्टेट बनाए हैं, इसी पदित्ती को अपनाए होगा, आप सबसे पहले सामने बेठे हुए मोडल को अच्छे डंग से देखें, अब्जर्व करें, और अब्जर्व करने के बाद, आप उसकी आँख, नाख, कान, मुह, इनको सेपरिट बनाने का प्यास करें, क्योंकि पहले मैंने आपको बताया कि एक फेस किस तरीके से बना जाता है, इसका भी एक मेजर्मेंट होता है, सामने बेठे हुए मोडल को हम नापते हैं, और नापकर हम उसको ड्रो करते हैं, तो सबसे पहले हमें उसका अबजर्ब करने के बाद ना, कान, आँख, मुह ये सेपरिट आपको पेंसिल से ड्रो करके बनाने चाहिए, जब आप बार-बार वेसे बनाएंगे, इनका भ्यास करेंगे, तो आप नाक बनाना सिखेंगे, आँख बनानी सिखेंगे, कान बनाना सिखेंगे, और मुह होट आप बनाना सिखेंगे, होट, नाक, आख, कान ये separate आपको सीखने चाहिए आपको separate इसकी study करनी चाहिए तब ही आप पूरा portrait अच्छी धंक से बना पाएंगे जब आप ये सभी सीख लेते हैं तो उसके बाद face का structures तयार किया जाता है उसका भी ratio होता है जैसा कि मैं एक simple से मेरे इस portrait में बता रहा हूँ कि ये इतना portion अलग यहां से line खींची जाती है और फिर दूसरे ये तो इस तरीके से एक, दो और तीन भागव में एक egg के आकार की form लेके और उसको divide कर सकते हैं और फिर उसके बाद हम portrait बनाते हैं जब आप portrait बनाना सीख जाते हैं या उसके जो भी face की उपर के जो आग, ना, कान, अच्छे डंग से सीख जाते हैं और face का structure सीख जाते हैं तो आपको सीधा इन चीजों को वहाँ पर set करने होते हैं या उनको अपनी अपनी जगर पे समय उजित करने होते हैं तो ये आपने किया है लेकिन एक बार पुना में आपको या दिलाने के लिए और इसको point to point आपको इस सम्मंद में बताने का प्रयाश कर रहा हूं उसके बाद में जब आप seat पे आँक ना कान होट सीख जाते हैं इसका structure आप face का बना देते हैं और उसको divide करके rules के असाब से या face के विवाज़ उसको egg की shape को तीन भागाव में जैसा पहले आपको मैंने शिखाया है उस तरीके से उसको विवाजित करेंगी और करने के बाद आप उसको जिस balance में जिस जगह आपको नाक यानि होट और आखे और कान आपको बनना है जब यह draw हो जाता है तो आपको कम से कम दो तीन portrait आपको pencil से बनाने चाहिए जिसमें pencil setting हो किदर से light आ रही है उसका आपको जहन रखना है light side का portion light रहेगा और जहां से dark भाग है उस portion को आपको dark रखना है इस portrait में light रो dark का effect होना चाहिए वही अच्छा है क्योंकि light रो dark का effect जब तक नहीं आएगा तो portrait ख्लैट नजर आएगा pencil से आपको करना पहले pencil से shedding करना है जब आप portrait को बना के और pencil से shed कर लेते हैं तो फिर हमारी बार आतिक colors के रंग भणने के अगर आपने proper study नहीं किये और आपने इस case proper नहीं बनाया है तो जब आप color शुरू करेंगे तो आप proper रूप से color नहीं कर पाएंगे इसलिए आपको स for fact structure face का बनाना है उसकी आकरती बनानी है उसके बाद आप उसमें color करेंगे जहां light portion है उसमें light color यूज करेंगे और dark side है जहां पर छाया पटई है उसको आप dark बनाएंगे इस तरीके के आपको step by step practice करनी है आप सभी को जो आवक्स चितन बनाना है परिक्षा की दृष्टी स समिशन की दृष्टी से half imperial seat में आपको बनाना है इसमें दो तरीके की seat का मिलेग सकते हैं एक drawing seat और दूसरी एक पूना handmade seat आती है इन दोनों seat का अपना nature अलग है आप इन दोनों seat का use कर सकते है जब आप इसमें pencil से draw कर देते हैं shedding का अलग बनाए एक बिना shedding का बनाएंगे जिसमें आप shedding नहीं करेंगे लेकिन आप इसमें ध्यान डखेंगे कहां पर light और dark effect हैं सामने बेठे हुए model को आप water color के माध्यम से बनाने का प्रैस करेंगे और उसमें जो light portion है जहां एकदम light पढ़ रहे हैं वहां white color use नहीं होग sheet का color ही रहेगा यानि sheet ही रहेगी white वहां पर हलका color use करके और उसमें प्रकाश का प्रभा देखाया जाना चाहिए और जिस side से अंधेरा है रोशनी नहीं आती है उस portion में dark color का use किया जाना चाहिए किया जाता है इस तरीके से एक portrait हम complete करते है ये देखिए ये draw है ये simple सा draw है और इसमें pencil side हलकी दे रखी है आप इसमें coloring कर सकते हैं इसमें ये जो dark pores जो है जहां dark pencil का उप्योग किया गया इसको आप light कर सकते हैं light करके और फिर इसमें color का उप्योग कर सकते हैं ये pencil side work है ये पूरा pencil से work किया गया है तो ये light or dark का effect pencils के माद्यम से ही दिखाया गया है या coloring की बात नहीं है इस तरीके से हम आखों का रेखांगन कर सकते हैं pencil work से आखों की study कर सकते हैं जब आपको ये आख बनाने अगर आ जाती है इस तरीके से तो फिर आपके लिए portrait बनाना को बड़ी बात नहीं होती है आप इनकी separate study करने के बाद face का structure बनाके और सीधा अनुपात के according वहां पराबना सकते हैं ये देखे ये अलग-अलग तरीके की यहां practice है आप भी ऐसे practice कर सकते हैं जैसे ये हैं एकदम सामने से ये भी अलग-अलग direction या अलग-अलग position कह सकते हैं तो ये आज जो मैंने आपको बताया इस पर आप अवश्य ही ध्यान देंगे और आप इस सम्मंद में practice करेंगे और जो जो भी portrait बनाते आप आ रहे हैं वो आप अवश्य ही मुझे भेजें मुझे दिखावें ताकि मैं आपको उस सम्मंद में और discuss करते हुए उस सम्मंद में और आगे सर्चा कर सकते हैं आप portrait बनावे और आपके घर पे जो भी आपका member है आप उसको सामने बिठाएं और बिठा कर उसका portrait बनाए और आप अपनी practice continue करें अगर आपने एक बार बना दिया फिर आपने 15-20 दिन महीने दो महीने नहीं बनाया तो फिर आप वापस भूल जाएंगे जितनी practice आप करेंगे continue आपकी pencil जितनी चलेगी उतना ही आपके अभ्यास होगा और अभ्यास का परिणाम यह होगा कि आप अच्छे ढंसे portrait बनाना सीख जाएंगे इसलिए विज्यार्थियों आप सभी नियमित रूप से अभ्यास करते रहिए और आपका नियमित अभ्यास ही आपको एक बहुत अच्छा portrait बनाने में help करेगा आप अच्छा portrait बनाना सीखेंगे धन्यवाद